तो अब तक हम लोग पढ़ चुके हैं कि जब भी कोई दो एल्गोरिथम आएगी तो उसको कंपेयर करने के लिए दो इंपॉर्टेंट फैक्टर होते हैं। पहला फैक्टर होता है टाइम, सेकंड होता है स्पेस। टाइम के लिए हम निकालते हैं Time Complexity, स्पेस के अंदर निकालते हैं स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी। अब हम इस लेसन के अंदर सारा पढ़ रहे हैं Time Complexity के बारे में, जिसके अंदर हमने सबसे निकालना पड़ता है कि नंबर ऑफ प्रिमिटिव ऑपरेशंस कितने हैं। जिस एल्गोरिथम के अंदर नंबर ऑफ प्रिमिटिव ऑपरेशंस कम होते हैं वो एल्गोरिथम बेटर होता है। ठीक है, नेक्स्ट मैंने बताया था आपको लास्ट लेक्चर के अंदर कि एसिम्प्टोटिक नोटेशंस होते हैं बहुत, ओमेगा, थीटा, बिग ओ, हम लोग जो यूज़ करते हैं, अ, टू कंपेयर डिफरेंट एल्गोरिथम, तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं हम big O notation. Big O notations निकालने के लिए सिंपल सी ट्रिक है कि जब भी आपके पास जो भी प्रिमिटिव ऑपरेशंस आए उसमें सारे कांस्टेंट रिमूव कर दीजिए। सेकंड, जो लोअर ऑर्डर टर्म्स है उसको रिमूव कर दीजिए। ठीक है, यहाँ तक हम लास्ट लेक्चर में लास्ट क्लास में पढ़ चुके थे। अब हम इस लेक्चर में पढ़ेंगे कि डिफरेंट डिफरेंट केसेस के अंदर आपकी Time Complexity क्या रहेगी in terms of big O. ध्यान दो, तो हम सिंपल लूप में चेक करेंगे, देन फिर loop with increment, simple nested, nested dependent variable, ये सारे अपन केसेस चेक करते हैं। ठीक है, सबसे पहला केस आएगा सिंपल लूप। तो सिंपल लूप के अंदर यहाँ पे ये एन होता है और ये एन, ये टोटल टू एन तक जाता है, ये आपको पता है। और मैंने कहा था कांस्टेंट हटा दीजिए इसको, तो क्या बचेगा, एन बचेगा, और यहाँ पे क्या होगा, बिग ओ ऑफ एन। अगर आपको समझना है कि ये कैसे किया है हमने, तो आपको मेरे लास्ट लेक्चर्स देखने पड़ेंगे। ठीक है, तो ये क्या होगा, इसकी complexity आ जाएगी बिग ओ ऑफ एन। समझ में आया आपको? और वैसे भी कोई भी जैसे रेंज, कोई भी रेंज तक अगर वो हर एक एलिमेंट को अगर पास कर रहा है तो पूरा एन तक जाएगा वो। ठीक है, नेक्स्ट है ना, with increment, with increment के, मतलब बाय डिफॉल्ट ये वन होता है, अगर वन के अलावा टू हो गया तो क्या होगा, वन से एन तक जाएगा और हमेशा टू टू का इंक्रीमेंट करता रहेगा। तो इसमें कहाँ तक जाएगा, टोटल कितने, कितने इटरेशंस करेगा ये, एन समझ लो टेन तक गया, पर टू टू गैप हो गया तो एन बाई के तक चले जाएगा ये। ठीक है, तो एन बाई के क्या हो जाएगा, एन बाई के, और इसमें के तो कांस्टेंट है, ये के तो कांस्टेंट है, है ना, तो ये रिमूव हो जाएगा, वापस से क्या आ जाएगा आपका, log एन ही आ जाएगा इसके अंदर भी। ठीक है, नेक्स्ट है ना, देखो log एन आ गया इसके अंदर। नेक्स्ट आ गया आपके पास सिंपल Nested For-loop. तो अगर Nested For-loop की बात करेंगे, देखो ये कहाँ से कहाँ तक जाएगा, इसकी रेंज एन तक है, तो ये जाएगा एन तक। ठीक है, तो अब मैं, अ, मोस्टली यूज़ करूँगा जब, तो कांस्टेंट यूज़ नहीं कर रहा हूँ, है ना, तो ये एन तक जाएगा। और अब इसके अंदर, इसके अंदर जो भी इसके अंदर जो भी ऑपरेशंस होंगे उसको बाहर एन से मल्टीप्लाई करना होगा हमें। तो ये कहाँ से जाएगा, ये जाएगा एम तक, पर ये किसके, इस लूप के अंदर है तो एन इंटू एम हो जाएगा। तो क्या आ जाएगा आपके पास, big O N into M आ जाएगा। सिमिलरली अगर आप देखें विद Dependant Variable है ना, Dependant Variable क्या होगा, ये फॉर आई से एन, तो यहाँ तो क्या हो जाएगा, एन हो जाएगा, और ये फॉर एक्स टू क्या जाएगा, आई तक जाएगा। मतलब जब फर्स्ट आएगा तो वन आएगा, zero one two three four, पर ये मैक्सिमम कितना जाएगा, मैक्सिमम जाएगा ये एन तक, और हम तो वर्स्ट केस देख रहे हैं तो मैक्सिमम देखेंगे एन तक जाएगा। तो अगर नीचे अंदर वाला भी एन है और बाहर वाला भी एन है, तो ये अंदर वाले लूप के अंदर है तो क्या हो जाएगा, एन स्क्वायर हो जाएगा, तो ओमेगा एन स्क्वायर आ जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट, नेक्स्ट है nested loop, nested for loop with index modification. देखो तो यहाँ आपको समझ में आया, ये तो एन तक गया, ठीक है, इसके अंदर क्या है गया आई टू और यहाँ पे क्या लॉग आई, ठीक है। तो ये कहाँ तक जाएगा, ये अंदर चेक करो पहले का। अगर ये एन होगा और तो यहाँ पे मान लो एन तक, तो ये यहाँ पे एन आएगा और ये एन से मल्टीप्लाई हो तो यहाँ क्या है टू एन तक जाएगा ये मैक्सिमम, है ना। तो एन और अंदर ब्रैकेट में क्या है टू एन, तो कांस्टेंट हम लेंगे तो टू बाहर आ जाएगा तो एन स्क्वायर, कांस्टेंट लेंगे नहीं तो ये भी क्या आ जाएगा ओमेगा एन स्क्वायर ही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट, हाँ नेक्स्ट देखो, वाइल आई जो है एन से कम है और आई के अंदर क्या है आई स्टार के, तो ये एन तक जाएगा। अभी कितने इटरेशंस करेगा वो हमें देखना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे हमेशा जब भी करेंगे तो एक इटरेशन के एक टेबल बनाओ, उसमें इटरेशन लिखो और यहाँ पे क्या इंक्रीज हो रहा है, आई इंक्रीज हो रहा है, है ना। तो एक एग्जांपल लेते हैं जिसके अंदर आई जो है वो है वन, एन है सिक्सटीन और के है टू। तो आई जो है वो है वन, यहाँ लिख लेता हूँ मैं ना, वन, एन हो गया सिक्सटीन और के हो गया इसके अंदर टू। तो फर्स्ट बात करते हैं, आई अगर यहाँ पे आ गया वन तो फर्स्ट इटरेशन में, फर्स्ट इटरेशन में आई की वैल्यू है वन। सेकेंड इटरेशन जब चलेगा तो यहाँ पे आई, इस ये क्या लिखा है, ये लिखा है I is equal to I multiply by K, और के है टू, तो टू से मल्टीप्लाई होगा तो ये क्या होगा, टू हो जाएगा। <clears throat> नेक्स्ट में थर्ड इटरेशन में जो ऊपर से थर्ड इटरेशन जाएगा तभी क्या हो जाएगा, थ्री से टू से मल्टीप्लाई हो जाएगा ये, तो ये हो जाएगा फोर। फोर्थ इटरेशन में कितना हो जाएगा, फोर टू ज़ा एट। फाइव इटरेशन में कितना हो जाएगा ये, एट टू जा सिक्सटीन, ठीक है। ऐसे करते करते अगर मैं केथ इटरेशन पे जाऊंगा तो ये करते करते कितना आ जाएगा, देखो ये क्या लिखा हुआ है, ये बेसिकली टू की पावर जीरो लिखा हुआ है, ये टू की पावर वन, ये टू की पावर टू, टू की पावर थ्री, टू की पावर फोर, और यहाँ तक करते करते क्या आएगा, टू की पावर, देखो अब देखो यहाँ से एक कम है ये टू की पावर में, ये फाइव है तो फोर है, फोर है थ्री है, थ्री है तो टू है, इसका मतलब कि एक कम है, तो ये हो जाएगा फाइव, पूरा के तक क्या हो जाएगा, के माइनस वन, क्लियर है, के माइनस वन हो जाएगा, ठीक है। तो अब क्या हुआ, के माइनस वन हो गया। और मैक्सिमम आप मुझे बताओ, मैक्सिमम ये जो इटरेशंस हैं, मैक्सिमम इटरेशन कहाँ तक कितने हो सकते हैं, मैक्सिमम इटरेशन होते हैं एन तक, मैक्सिमम तो यही होगा, इससे तो ऊपर जाएगा ही नहीं, और हमें वर्स्ट केस ही देखना है, तो इसके क्या है, इसको इक्वल टू मैं एन कर दूंगा, ठीक है। अब अगर मैं दोनों तरफ लॉग लूंगा तो क्या आएगा, लॉग बेस नहीं, लॉग टू बेस नहीं, बेस तो टू है ही उसका, लॉग टू और पावर में के माइनस वन, और यहाँ भी लॉग लूंगा तो क्या आ जाएगा, लॉग और एन आ जाएगा। अब मुझे पता है कि जो पावर में होता है वो आगे आ जाएगा, तो मैं इसके आगे यहाँ सॉल्व कर रहा हूँ तो कोई इस तरफ, तो ये जाएगा के माइनस वन और फिर log two is equal to log n हो जाएगा, ठीक है। अब के बेसिकली इटरेशन के निकालना है मैं, तो ये लॉग टू तो कांस्टेंट है, कांस्टेंट आ जाते हैं, ये वन भी कांस्टेंट है, ये बेसिकली ऐसा होगा, ये ब्रैकेट खुलेगा, ये हो जाएगा, पहले ये हटा दो और ये वन बढ़ा दो, बेसिकली क्या होगा, k is equal to log n आ जाएगा, तो इसकी complexity कितनी जाएगी, log n हो जाएगी। अच्छा इसमें आपको एक चीज़ और देखना है, अब ये लॉग टू था, लॉग टू लिया था ना हमने, और यहाँ पे के, के है, अब अगर ऐसी अगर यहाँ पे थ्री होगा तो क्या आएगा, लॉग थ्री हो जाएगा यहाँ पे, तो यहाँ पे नीचे क्या आ जाएगा, लॉग थ्री आ जाएगा, तो इसका मतलब क्या होगा, आपकी ओ log के एन complexity आ जाएगी इसके अंदर।